नमस्कार, मैं हूं आलोक श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं UP Tak. हम खड़े हैं इस वक्त Amethi जिले में। Amethi जिसका जिक्र आते ही राजनीति की खुशबू महकने लगती है। 2019 के ठीक चुनाव के पहले Congress का ये अभेद्य किला था जिसमें BJP ने सेंध लगाई और स्मृति ईरानी यहां 2019 के बाद बतौर सांसद बनी। आज uttar pradesh में मुख्यमंत्री योगी नाथ के बाद जिस राजनीतिक शख्सियत की सबसे ज्यादा चर्चा है वो है Priyanka Gandhi. हम इस वक्त Amethi में लोगों से चर्चा करने पहुंचे हैं और ये जानने पहुंचे हैं कि Priyanka Gandhi का जो तेवर है, वो जो बदला है, उसको लेकर Amethi की जनता क्या कहती है। और साथ ही छह महीने का सांसद बनने के बाद स्मृति ईरानी का जो ये कार्यकाल है उसमें वो कितना यहाँ की जनता की कसौटी पर खरी उतरती हैं। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे Priyanka Gandhi का जो तेवर चेंज हुआ है उसके लिए क्या कहेंगे आप?
प्रियंका जी हमेशा से ही वो जब से यूपी प्रभारी बनी है, चुनाव के बाद से लगातार सक्रिय हैं और पूरी यूपी सरकार की जड़ हिला दी है। और Amethi में भी एक उबाल है, जो गलती यहाँ पे हुई है, जो झूठे वादों पे स्मृति जी यहाँ से सांसद हो गई, तेरह रुपए किलो चीनी दे करके, वो आज तक Amethi वालों को मिल नहीं पाई है। तो इसलिए स्मृति जी ने सांसद रहते हुए Amethi में कोई भी कार्य नहीं किया, सिर्फ एक झूठ का दिखावा है और पुलिंदा है।
तमाम मुद्दों पे Priyanka Gandhi इस समय हमलावर हैं uttar pradesh सरकार पे। आप क्या कहेंगे कि प्रियंका का जो रूप चेंज हुआ, जो रंगत चेंज हुई, उसको क्या कहेंगे?
देखिए, प्रियंका जी का जो रूप है वास्तविक रूप है, वो कोई दिखावे वाला रूप नहीं है। और प्रियंका जी शुरू से ही जब से यहाँ पे राजनीति में आ रही हैं, पहले मान लीजिए सक्रिय उस तरह नहीं आती थी, अपने माता जी उसके भाई के लिए यहाँ प्रचार में आती थी, फिर भी जनता से उनका जुड़ाव जो है Amethi से उनके पिताजी के समय से ही रहा है। और रही बात यहाँ की जो है, तो यहाँ जनता अच्छी तरह से जानती है कि जितने झूठे वादों पे जो है स्मृति ईरानी यहाँ जीती हैं, आने वाले समय में उनको मुंह तोड़ यहाँ से जवाब मिलेगा। और रही यूपी सरकार की बात, तो यूपी सरकार सिर्फ और सिर्फ दिखावा दिखा रही है, कहीं कुछ कर नहीं रही, लोगों का नुकसान छोड़ के, चाहे किसान का हो, चाहे व्यापारी का हो, चाहे जिसका हो।
सीए और एनआरसी की बात करेंगे तो उसको लेकर भी Priyanka Gandhi ने स्पष्ट रूप से कहा है ये क्षेत्र स्मृति ईरानी का है। तो हम जानेंगे कि सीए और एनआरसी पे जो मुद्दा साफ कर रखा है Priyanka Gandhi ने, उस पे क्या कहते हैं Amethi के लोग।
Priyanka Gandhi को सीए जो है या एनआरसी का बिल पढ़ना चाहिए, और या तो उन्होंने पढ़ा नहीं या जानबूझ के उसका विरोध कर रही हैं। उसमें नागरिकता, जैसे उन्होंने कहा कि किसी जाति धर्म के छीनने, नागरिकता छीन जाएगी, नागरिकता देने का बिल है वो, छीनने का बिल नहीं है। और मैं आपको एक आंकड़ा बता देता हूँ, इकतीस हजार तीन सौ तेरह लोगों को जो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ दो हजार चौदह को भारत में आ गए थे, उनको नागरिकता देने का सवाल है, जिसमें पच्चीस हजार आठ सौ सत्तावन लोग हिंदू हैं, अट्ठावन सौ कुछ सिख हैं, कुछ ईसाई हैं, दो बौद्ध हैं, दो पारसी हैं।
इसको पढ़ना चाहिए। नागरिकता कहाँ छीन हो, जैसे भड़का रही मुसलमानों के आप नागरिकता चली जाएगी। एनआरसी क्या है? उनके नेताओं ने भी उस पर बहस किया। मनमोहन सिंह ने 2003 में जब आडवाणी जी गृह मंत्री तब उन्होंने कहा इसको लाइए। अब या तो पढ़ लें वो या उसका विरोध। अरे विरोध सकारात्मक करिए, देश के लिए करिए। जब देश की बात हो संजीदगी से पेश आइए। आप विपक्ष, जैसा हमारे मित्र चिंतामणि जी ने कहा कि विपक्ष होना चाहिए, मैं भी मानता हूं कि विपक्ष होना चाहिए। विपक्ष तो जीरो है और मुद्दे उठाइए आप। ये गलत मुद्दे उठा के आपके देश में जीत नहीं पाएंगी। और अभी आपने भी कहा कि लोकसभा में सक्रिय हुई तो दो से एक हो गई। उनका एक विधायक नहीं है Amethi में, एक प्रमुख नहीं है, एक प्रधान नहीं है। वो कैसे जीत पाएंगे Amethi और कैसे योगी जी या मोदी जी को काउंटर करेंगे?
हमारे साथ कुछ महिलाएं भी मौजूद हैं गांव की, जिनसे हम जानेंगे, क्योंकि खेती किसानी का माहौल है, पूरा Amethi ही गांव में बसा हुआ है। हमारे साथ महिलाएं मौजूद हैं, हम जानेंगे कि स्मृति ईरानी से उनको कितना लाभ हुआ है इन छह महीनों में।
स्मृति ईरानी से हम लोगों को सबसे बड़ा तो एक ये लाभ हुआ है कि उनका एक कार्यकर्ता खत्म हुआ था तो पूरे हिंदुस्तान में आज तक महिलाओं ने कहीं कांधा नहीं दिया है। एक तो कांधा दिया उन्होंने, अपने कार्यकर्ता के प्रति उन्होंने अच्छा व्यवहार किया। और दूसरा हम लोगों को एक लाभ ये मिल गया है कि यहाँ जब सांसद नहीं थी उस समय यहाँ पर मेडिकल कॉलेज आ रहा था, वो मेडिकल कॉलेज सांसद होने के बाद में तिलोई चला गया, मतलब चार तहसीलों में एक तहसील के लिए मेडिकल कॉलेज वहाँ शिफ्ट कर दिया गया। और महिलाओं की बात लेकर के चलेंगे तो महिलाओं, पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं ज्यादा पीड़ित रहती हैं। इस यहाँ पर संयुक्त जिला चिकित्सालय है, आज भी जाकर के आप भी देख लेंगे, वहाँ एक अल्ट्रासाउंड की मशीन तक नहीं है कि महिलाओं की थोड़ी सी व्यवस्था हो जाए कि दवाई पानी को देखते हुए। और महिलाओं के लिए यहाँ जो इनके यहाँ बैठे हुए हैं ऑपरेशन वाले डॉक्टर साहब, गरीब परिवार ही सरकारी अस्पताल में जाता, वहां पर भी वसूली होती, उनके एक दो लोग लगाए गए हैं जो कि पैसा वसूल के इकट्ठा करें तो ऑपरेशन हो। तो महिलाओं के लिए बहुत अच्छा नहीं चल रहा है, पहले भी नहीं चल रहा था, अभी भी नहीं, पहले चल, चल रहा था। और बाकी बात रह गई इनकी स्मृति ईरानी जी की, तो एक्टर हैं, कहीं कांधा देंगी, कहीं नलका चलाएंगी, कहीं कुछ करेंगी। हम लोगों को तो बहुत कष्ट है कि मेडिकल कॉलेज यहाँ से चले जाने के बाद में महिलाओं के लिए जो सुविधा Amethi को होनी चाहिए कि मुख्यालय पे रहता और यहाँ सब लोग लाभ मिलता, वो लाभ नहीं मिल पाएगा।
आप Priyanka Gandhi को अच्छा समझ रही नेता या स्मृति ईरानी को? आप बैठिए।
नहीं, हम तो Priyanka Gandhi के समझ रहे हैं।
क्यों Priyanka Gandhi को समझ रही हैं?
वो पहले से रही, हमका सबका सब कुछ मिला।
हम्म। हम्म।
हाँ, और जब से आई गोरू बरधा अस्पताल सब तो बेकार हो गया, तो का मिला हमें सबका लाभ?
हम्म, हम्म।
हमें सबका उनसे कोनो लाभ नहीं मिली।